वहीं मध्य प्रदेश के उच्च शिक्षा मंत्री Mohan Yadav का एक विवादित पोस्ट सामने आया है। इस पोस्ट में उन्होंने लिखा है कि परेड में ना तो देश के फर्जी पिताजी थे, ना ही देश के फर्जी चाचा। परेड में ना ही तो लोहे की महिला थी और ना ही कंप्यूटर का आविष्कारक। ये कहना है उच्च शिक्षा मंत्री Mohan Yadav का। इसके अलावा उन्होंने तंजिया लहजे के अंदर ये तमाम बातें रखी और कहा कि मेरा देश सही में बदल रहा है। Mohan Yadav के पोस्ट पर दिग्विजय सिंह ने भी तंज कसा है। उन्होंने कहा कि मंत्री जी से सही इतिहास जानने की उम्मीद भी नहीं करनी चाहिए, उन्हें जो संघ में पढ़ाया गया है वो ही वो बताएंगे। पोस्ट के रिप्लाई के अंदर उनके पलटवार में आप देख सकते हैं दिग्विजय सिंह ने भी जवाब दिया है।
निश्चित रूप से गणतंत्र दिवस के अवसर पर इस प्रकार हमारे पार्टी के नेता हो, चाहे राष्ट्र के नेता हो, चाहे विश्व के नेता हो, हमारी पार्टी की धरोहर हो, देश की धरोहर हो, इनको इस प्रकार से अगर चिन्हित करके दी अर्थी समाज में उनकी निंदा की जाती है तो मैं ऐसे कृत्य की मैं भी निंदा करता हूँ। Mohan Yadav जी को आगे आना चाहिए। अभी पता लगा है कि उन्होंने ये सब बात को प्रेस के जब साथियों ने उठाया है तो उस पोस्ट को हटा लिया है, अभी ऐसा पता लगा मुझे। तो निश्चित रूप से हम हमारे देश की धरोहर का अपमान नहीं सहन कर सकते।